नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में iex stock को डिस्कस करेंगे। ये एक ऐसा स्टॉक रहा है जो पास्ट वन ईयर से काफ़ी कंसोलिडेट रेंज में रहा है। वन ट्वेंटी वन सिक्सटी के बीच में ही देखेंगे तो पूरा इस स्टॉक का कंसोलिडेट जोन ट्रेड होते दिखा है। अब आगे के क्या लेवल्स होंगे उसको समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening कर लेंगे। पहली एक बड़ी खबर जो मुझे लगता है कि इस समय आपको देखना चाहिए वो है फिफ्टींथ मई। फिफ्टींथ मई को कंपनी अपने Q4 के नंबर्स जो हैं वो डिक्लेयर करने वाले हैं और रिसेंट का ट्रेंड डिपेंडेबल होगा इस रिजल्ट का। इसके अलावे देखेंगे तो कंपनी के अंदर जो ट्रेंड है वो कंटिन्यूअस देखेंगे तो पिछले टू ईयर से अंडर परफॉर्म है। वॉल्यूम वन सी आर के जो नियर अराउंड का है वो एवरेज वॉल्यूम है और आज के वॉल्यूम भी देखेंगे तो 32 लाख यानी एवरेज वॉल्यूम के नीचे का वॉल्यूम दिख रहा है। अपडेट्स की बात की जाए तो कुछ ऐसे बड़े अपडेट्स नहीं दिखे। थ्री मई को इसके जो वॉल्यूम मंथली है उसको लेकर के अपडेट है जिसमें two eleven percent year on year basis पे बढ़ते हुए दिखा है। अगर बात की जाए कुछ बड़े अनाउंसमेंट के तो ये सभी अनाउंसमेंट इसके क्वार्टरली नंबर्स के बाद ही दिखेगा और Q4 को लेकर के ही देखेंगे कि फिफ्टींथ फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर को जो Q4 के नंबर्स आएंगे उसको लेकर के कंपनी अपडेट दे रही है। अब देखें इस स्टॉक का चार्ट क्या कहता है। चार्ट में देखें तो जो मेजर सपोर्ट है ये एक ट्रेंड लाइन है जो इस स्टॉक का मेजर सपोर्ट रहा है और इस सपोर्ट ये अभी भी एक सपोर्ट रहेगा 130 के आसपास का लेवल का। ये पूरा कंसोलिडेट सपोर्ट जोन है, लेकिन ये ट्रेंड लाइन है जिसको कंटिन्यूअस जो है स्टॉक ने ब्रेकडाउन करा, यहाँ से ब्रेकआउट हुआ, कंसोलिडेट करा। तो अभी मुझे लगता है कि 15 तारीख तक 140 इन बिटवीन 132 और 148 के बीच में ट्रेड होते दिख सकता है। एक बड़े ट्रेंड के लिए मिनिमम यहाँ ये मल्टीपल टाइम कंसोलिडेट रेजिस्टेंस रहा है तो 162 के ब्रेकआउट पे एक इमीडिएट टारगेट 174, इसके ऊपर 220, 280 और 340 प्लस तक के लेवल्स दिख सकते हैं। रियल ब्रेकआउट 174 के ऊपर दिखेगा जहां मल्टीपल रेजिस्टेंस रहा है। शॉर्ट टर्म ब्रेकआउट 162 के ऊपर दिखेगा जहां से इजिली 174 का टारगेट दिखेगा। इस समय ये प्रीवियस रेजिस्टेंस को सपोर्ट के रूप में रिस्पेक्ट कर रहा है, लेकिन मुझे लगता है कि ये पूरा ही कंसोलिडेट जोन है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर इग्नोर करें, लॉन्ग टर्म अगर आप प्रोस्पेक्टिव से है तभी होल्ड बनाए रख सकते हैं।